Hello everyone, welcome to online study point. दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम railway NTPC model paper 20 से related most important 30 MCQ discuss करने वाले हैं और हम सारे एमसीक्यू को डिटेलिंग के फॉर्म में डिस्कस करेंगे। इसके पहले मैंने 19 पार्ट्स Online Study Point के प्लेलिस्ट में अपलोड कर रखे हैं। यदि आप लोगों ने उन वीडियोस को नहीं देखा है तो Online Study Point के प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। सारे ही क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इसलिए वीडियो अंत तक जरूर देखिएगा और आप इस वीडियो की PDF टेलीग्राम से भी प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा पहला क्वेश्चन। किसी गैस को दबाने पर या संपीड़ित करने पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो जब किसी गैस का संपीड़न किया जाता है तब दाब और ताप दोनों बढ़ते हैं, यानी कि प्रेशर और टेम्परेचर दोनों ही इंक्रीज होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सेफ्टी रेजर का आविष्कार किसने किया था? तो सेफ्टी रेजर का आविष्कार किया था जिलेट ने। मार्कोनी ने किसका आविष्कार किया था? मार्कोनी ने आविष्कार किया था रेडियो का, जेएल ब्लेयर्ड ने टेलीविजन का और मैक्स प्लंक इन्होंने क्वांटम के सिद्धांत की खोज की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे तीव्र गति से सूर्य का चक्कर लगाने वाला ग्रह कौन सा है? यानी कि कौन सा प्लानिट है जो सबसे कम समय में सूर्य की परिक्रमा पूरी कर लेता है? यह है बुध। और बुध को कुल 88 दिन लगते हैं सूर्य की एक परिक्रमा पूरी करने में। और बुध सौर मंडल का सबसे छोटा ग्रह है। बुध है सबसे छोटा ग्रह, तो सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? सौर मंडल का सबसे बड़ा ग्रह है बृहस्पति। और वर्तमान में सौर मंडल में कितने ग्रह हैं? वर्तमान में है कुल 8 ग्रह। और सौर मंडल की खोज किसने की थी? कोपरनिकस ने। तो इनका नाम भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अकबर के शासनकाल में भू राजस्व के लिए कौन उत्तरदायी था? कई बार पूछा गया क्वेश्चन है। तो भू राजस्व सुधारों के लिए उत्तरदायी था टोडरमल। और तानसेन, तानसेन अकबर के नौ रत्नों में से एक थे। और एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि तानसेन का मकबरा कहाँ स्थित है? तो तानसेन का मकबरा स्थित है मध्य प्रदेश के ग्वालियर में। और बैरम खां कौन थे? तो बैरम खां अकबर के संरक्षक थे। इन्हें अकबर के संरक्षक के नाम से भी जाना जाता है, बैरम खां। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आलू में ब्लैक हार्ट यह किसका कारक है? तो आलू में ऑक्सीजन की कमी के कारण ब्लैक हार्ट होता है, यह आप याद रखिएगा। और बात यहाँ पर ऑक्सीजन की आई है तो ऑक्सीजन का एटॉमिक नंबर कितना होता है? 8। और ऑक्सीजन गैस की खोज किसने की थी? ऑक्सीजन गैस की खोज की गई थी 1772 में कार्ल विलियम शीले के द्वारा। और यह किस कंट्री से बिलोंग करते थे? तो यह बिलोंग करते थे स्वीडन से। तो इनसे रिलेटेड कंट्री का नाम भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आज़ादी के समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? तो स्वतंत्रता के समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष थे जेबी कृपलानी। और जेबी कृपलानी झंडा समिति के भी अध्यक्ष थे। और झंडा अंगीकरण दिवस यह मनाया कब जाता है? यह मनाया जाता है 22 जुलाई को, क्योंकि 22 जुलाई 1947 को ही झंडा अंगीकृत किया गया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का स्विट्जरलैंड किसे कहा जाता है? तो यह कहा जाता है कौसानी को। और कौसानी है कहाँ? तो कौसानी उत्तराखंड के बागेश्वर जिले में स्थित है और यह 6075 फुट से ज़्यादा की ऊंचाई पर बसा हुआ है और बहुत ही खूबसूरत हिल स्टेशन है और इसे ही भारत का स्विट्जरलैंड कहा जाता है। और भारत का पेरिस, भारत का पेरिस कहा जाता है जयपुर को और इसे पिंक सिटी के नाम से भी जाना जाता है और यूनेस्को द्वारा जयपुर को कुछ समय पहले ही वर्ल्ड हेरिटेज साइट में शामिल किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आइस हॉकी यह किस देश का राष्ट्रीय खेल है? तो आइस हॉकी है कनाडा का राष्ट्रीय खेल। अमेरिका का राष्ट्रीय खेल क्या है? बेसबॉल। ऑस्ट्रेलिया का क्रिकेट और चीन का, तो चीन का राष्ट्रीय खेल है टेबल टेनिस और इंडिया का, तो इंडिया का राष्ट्रीय खेल है हॉकी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एलिफेंटा की गुफाएं भारत के किस राज्य में स्थित है? तो यह स्थित है महाराष्ट्र में। एलिफेंटा की गुफाएं हैं जो महाराष्ट्र के मुंबई में लगभग 11 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। और इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जाता है, जो एलिफेंटा की गुफाएं हैं उसे उन्नीस सौ सतासी में यानी कि 1987 में विश्व विरासत स्थल की लिस्ट में भी शामिल किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है मोस्ट इंपॉर्टेंट, मधुबनी चित्रकला का संबंध किस राज्य से है? तो इसका संबंध है बिहार से। बिहार की कैपिटल क्या है? पटना। मुख्यमंत्री कौन है? नीतीश कुमार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान के किस अनुच्छेद में छुआछूत का वर्णन है? तो इसका वर्णन है अनुच्छेद 17 में, छुआछूत यानी कि अस्पृश्यता। और एक चीज मैं बता दूं, आर्टिकल 17 और आर्टिकल 15(2 ये आपस में एक दूसरे से समानित हैं। अनुच्छेद 17 कहता है कि किसी भी व्यक्ति से जाति धर्म के आधार पर भेदभाव नहीं किया जा सकता, जबकि आर्टिकल 15(2 यह कहता है कि सार्वजनिक स्थान पर जैसे कि मंदिर, मस्जिद, गुरुद्वारे आदि स्थलों पर किसी व्यक्ति से भेदभाव नहीं किया जा सकता। तो ये बहुत हद तक एक दूसरे से समानित है, अनुच्छेद 17 और 15(2। और अनुच्छेद 40, इसमें पंचायती राज्यों की स्थापना की बात की गई है। आर्टिकल 61 यह राष्ट्रपति के महाभियोग के बारे में बताता है। और आर्टिकल 108, आर्टिकल 108 के अंतर्गत संयुक्त अधिवेशन की बात कही गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्वाधिक अभ्रक किस राज्य में पाया जाता है? अभ्रक यानी कि माइका, और सबसे ज़्यादा माइका पाया जाता है आंध्र प्रदेश और राजस्थान में, और सबसे ज़्यादा तो सबसे ज़्यादा पाया जाता है आंध्र प्रदेश में। और पूरी दुनिया का लगभग 80% अभ्रक जो है वह इंडिया में ही पाया जाता है। और यदि राज्य की बात करें तो आंध्र प्रदेश में। आंध्र प्रदेश की कैपिटल क्या है? हैदराबाद। और प्रस्तावित कैपिटल क्या है? अमरावती।
और आंध्र प्रदेश में ही भारत का 25वां उच्च न्यायालय खोला गया है और भारत का पहला मेगा अक्वा फूड पार्क, इसका भी उद्घाटन आंध्र प्रदेश में ही इसी वर्ष किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मसालों का बागान किसे कहा जाता है? तो यह कहा जाता है केरल को। और केरल किसके लिए प्रसिद्ध है? काजू के लिए, इलायची के लिए और मसालों के लिए। और अभी कुछ समय पहले ही केरल में भारत का पहला स्पेस टेक पार्क भी खोला गया है, तो ये भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने अपनी आत्मकथा फारसी में लिखी? तो किसने लिखी थी? जहांगीर ने। जहांगीर जो कि अकबर का बेटा था और जहांगीर के शासनकाल में चित्रकला चरमोत्कर्ष पर थी, ये आप याद रखिएगा। और इनके शासनकाल में एक पेंटर थे जिसका नाम एग्जाम में पूछा जाता है, विशन दास, जो कि जहांगीर के शासनकाल के प्रसिद्ध चित्रकार थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की थी? तो अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय की स्थापना की थी सर सैयद अहमद खान ने। और कब की थी? 1875 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्वाधिक लवणता किस सागर में पाई जाती है? तो यह पाई जाती है मृत सागर में, यानी कि डेड सी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हॉकी का जादूगर किसे कहा जाता है? तो हॉकी के जादूगर कहे जाते हैं मेजर ध्यानचंद। और इसी के यानी कि इन्हीं के जन्मदिन के उपलक्ष्य में 29 अगस्त को राष्ट्रीय खेल दिवस मनाया जाता है। 29 अगस्त को मनाया जाता है राष्ट्रीय खेल दिवस। और अंतर्राष्ट्रीय खेल दिवस कब मनाया जाता है? यह मनाया जाता है 6 अप्रैल को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दूध को दही के रूप में खट्टा करना क्या कहलाता है? तो यह कहलाता है किण्वन, या इसे ही फर्मेंटेशन भी कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गांधी जी ने किस कानून को काला कानून कहा था? तो इन्होंने रॉलेट एक्ट को काला कानून कहा था। और रॉलेट एक्ट यह 1919 में भारत आया था। और एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि गांधी जी और नेहरू जी ने किस मिशन को पोस्ट डेटेड चेक कह के लौटा दिया था? पोस्ट डेटेड चेक यानी कि दिवालिया बैंक का चेक, तो यह था क्रिप्स मिशन, जिसे गांधी जी और नेहरू जी के द्वारा पोस्ट डेटेड चेक की संज्ञा दी गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, धूप का चश्मा बनाने के लिए किस कांच का उपयोग किया जाता है? तो यह किया जाता है क्रुक्स कांच का उपयोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ईईजी का उपयोग किसकी गतिविधि दर्ज करने के लिए किया जाता है? ईईजी का फुल फॉर्म क्या होता है? इलेक्ट्रॉन्स फोलोग्राम। और इसका उपयोग किया जाता है मस्तिष्क की गतिविधि दर्ज करने के लिए। और दिल की धड़कन को नियंत्रित करने के लिए किसका उपयोग किया जाता है? तो हृदय की धड़कन को नियंत्रित करने के लिए किया जाता है पेस मेकर का उपयोग।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस नदी को दक्षिण भारत की गंगा कहा जाता है? तो दक्षिण भारत की गंगा कही जाती है कावेरी नदी। आप लोगों को कंफ्यूज नहीं होना है, दक्षिण भारत की गंगा कावेरी और दक्षिण गंगा के नाम से किसे जाना जाता है? तो दक्षिण गंगा के नाम से जानी जाती है गोदावरी नदी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गाय के दूध का रंग किसकी मौजूदगी के कारण पीला होता है? तो यह होता है कैरोटीन की मौजूदगी के कारण। और यदि आपसे पूछा जाए कि दूध का रंग किसकी मौजूदगी के कारण सफ़ेद होता है, तो यह सफ़ेद होता है कैसीन के कारण। और लाइकोपिन, जो टमाटर का लाल रंग होता है, वह इस लाइकोपिन के कारण ही लाल होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में चंदन की लकड़ी चंदन की लकड़ी के लिए कौन सा राज्य प्रसिद्ध है? तो यह है कर्नाटक। कर्नाटक की कैपिटल क्या है? बैंगलोर। और बैंगलोर को ही भारत की सिलिकॉन वैली के नाम से ही जाना जाता है। और बैंगलोर अपना ऑफिशियल लोगो लॉन्च करने वाला भारत का पहला देश है। कर्नाटक के मुख्यमंत्री कौन है? बी एस येदियुरप्पा। गवर्नर कौन है? वजुभाई बाला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उड़ो लड़ो हार्मोन यह किसे कहा जाता है? यानी कि फ्लाई एंड फाइट हार्मोन यह कहा जाता है एड्रेनलिन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से घास के मैदान पर कौन सा टेनिस टूर्नामेंट खेला जाता है? तो आप सभी जानते हैं चार तरह के टेनिस टूर्नामेंट होते हैं एक वर्ष में, Australia Open, French Open, Wimbledon Open और यूएस ओपन। जिसमें कि जो ऑस्ट्रेलिया ओपन और यूएस ओपन है यह खेला जाता है हार्ड कोर्ट पर, फ्रेंच ओपन खेला जाता है क्ले कोर्ट पर यानी कि मिट्टी के मैदान पर, और विंबलडन ओपन खेला जाता है घास के मैदान पर यानी कि ग्रास कोर्ट पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चार मीनार यह किस राज्य में स्थित है? तो चार मीनार स्थित है हैदराबाद में। और यह भी पूछा जाता है कि हैदराबाद किस नदी के किनारे स्थित है? यह स्थित है मूसी नदी के किनारे। और हैदराबाद और सिकंदराबाद इन दोनों को ही जुड़वा बहन के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव गुर्दे में बनने वाली पथरी किसकी बनी होती है? तो यह बनी होती है कैल्शियम ऑक्जेलेट की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में हरित क्रांति का जनक कौन था? तो भारत में पूछा जा रहा है और भारत में हरित क्रांति के जनक थे एम एस स्वामीनाथन। और यदि विश्व में पूछा जाए तो विश्व में हरित क्रांति के जनक थे नॉर्मन बोरलॉग। और दूध क्रांति के, तो दुग्ध क्रांति के जनक थे वर्गीस कुरियन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाघों का प्रमुख रिजर्व सरिस्का भारत के किस राज्य में स्थित है? तो सरिस्का टाइगर रिजर्व स्थित है राजस्थान में। राजस्थान की कैपिटल क्या है? जयपुर।
और यहाँ के मुख्यमंत्री कौन है? अशोक गहलोत। यहाँ के राज्यपाल कौन है? अभी हाल ही में बने हैं, तो कलराज मिश्र हैं राजस्थान के नए राज्यपाल, तो ये भी आप याद रखिएगा। तो दोस्तों यह थे railway NTPC Model Paper 20 से related most important 30 MCQ। I hope ये वीडियो आप लोग पसंद आया है। पसंद आया तो अपने स्टडी रिलेटेड ग्रुप में शेयर जरूर करिएगा और Online Study Point को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और आप लोगों के लिए Online Study Point की 1200 प्लस करंट अफेयर की लिंक ओपन है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी हुई है, आप चाहे तो Download कर सकते हैं, जिसमें कि पिछले एक साल का करंट अफेयर डिटेलिंग फॉर्म में कवर कराया गया है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। Thank you so much.